हेलो दोस्तो मैं हूँ TN from TN Studio जराज की इस वीडियो में अपन म्यूजिक ब्रेक्डाउन करने वाले हैं यो यो हनी सिंग पाजी के कला इस्टार सोंग का बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ दोस्तो पाजी कमबैक कर रहे हैं तो बिना किसी देरी के वीडियो को सबसे पहले देखें मेलोडी में इन्होंने यूज किया है गिटार का लूप मेलोडी को थोड़ा सा एम्बियंस प्रोवाइड करने के लिए वोकल्स ओप्स का यूज किया गया है ठीक है साथ में एक बार सुनके देखते हैं इन चीजों को अपन मेलोडी में इन्होंने और ऐसा ही करना रहता है दोस्तों क्योंकि म्यूजिक एक स्पेक्टरम होता है उसको अपने को भरना रहता है और अनी सिंग पाजी दोस्तों इतने बड़े लेजेंड है और मतलब इंटरनेशनल लेवल काम करते हैं तो उनसे आप सीख ले सकते हैं आगे बढ़ते हैं दोस्तों इसके ड्रम सेक्षन पे एक बार कम्प्लीट सुन लेते हैं उसके बाद ब्रेकडाउन करेंगे तो दोस्तों बिल्कुल टिपिकल हनी सिंग वाला जो ड्रम लूप है इन्होंने बनाया है सबसे पहले लिए है कि ठीक है इसके बाद एक स्नेर किक है दोस्तों इस तरीके का बहुती प्यारा स्नेर इन्होंने यूज़ किया इसके बाद हाई हैट्स बीट के अंदर दोस्तों ग्रूब बढ़ाने के लिए रिम का यूज़ किया गया है और एक टोम का यूज़ किया गया है देखे और इसके बाद दोस्तों ड्रम लूप के लो एंड पे काम करने के लिए इन्होंने गिटार का बेस यूज़ किया गया है इस तरीके की बेस मेलोडी यूज़ की गई है दोस्तों इसके बाद आते हैं अपन FX सेक्षन पे FX में ज्यादा कुछ खास नहीं है दोस्तों सिरफ और सिरफ एक क्रेस है तो म्यूजिक अपन ने कंप्लीट कर लिया दोस्तों वोकल इसके अंदर मिक्स करेंगे और कंप्लीट गाना आपन सुनेंगे उससे पहले अगर आप एक इंटरमीडियेट हो बिगिनर हो आपके समझ नियारा म्यूजिक प्रडक्शन में किस तरीके से ग्रो करना है आप एक ही जैचा लैज़ा जाट शम्न पार पेवच्द कार खूब कर प्यार अच्टियां पूजें आया मुझे सीगार आप एक ही तर मेरे अवार कियां मेला गे पिकर